सो गाइज आप यदि free fire खेलते हो या पबजी खेलते हो और जो गन में बार बार क्लिक करके गोली चलती है, उसके लिए सही सोल्यूशन एड यहाँ पर मैं लेके आ चुका हूँ आपके लिए एक न्यू गेमिंग ट्रिगर बोल लो या गेम कंट्रोलर बोल लो, जो कि काफ़ी ज़्यादा शानदार है एंड इसके यूज़ से आप अपने गेम प्ले को काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूव कर सकते हो। मेरे पास है Z two Phantom mobile gaming controller और ये गेमिंग कंट्रोलर काफ़ी ज़्यादा शानदार है। इसमें क्या क्या है यहाँ पर देख सकते हो, थ्री डिफरेंट ब्रश मोड है, ठीक है, एंड बहुत ही ज़्यादा शानदार वर्क करता है। Two X three X turbo mode है जिसमें बहुत ही अच्छा वर्क करता है। एंड उसके बाद टू फायर कीज़ है, L two fix to one shot, जैसे कि हम एक बार क्लिक करते हैं तो एक ही बार फायर होता है, लेकिन जैसे ही हम मोड को शिफ्ट करेंगे एक बार क्लिक करेंगे और लगातार फायर होगा, ऐसा कुछ भी होगा, ठीक है। जैसे कि इसके अंदर देखने के लिए मिलता है, इसको चार्ज करने के लिए U S B A to type C cable, जो कि इस डिवाइस को चार्ज करने के लिए है, गेमिंग कंट्रोलर ट्रिगर को चार्ज करने के लिए। हम निकाल लेते हैं ये गेमिंग कंट्रोलर को। देखने में बहुत छोटा है एंड कॉम्पैक्ट है, बहुत ही अच्छी क्वालिटी का है, नेवर से नेवर ओ पी, और लेदर का है, ठीक है, बैक साइड में। एंड ये थोड़ा बहुत स्ट्रेच हो जाता है, थोड़े बड़े साइज के फ़ोन भी इसमें आराम से आ जाएगा। एंड उसके बाद जहाँ से क्लिक होता है ये वो एरिया है। एंड इसका जो बैक है वो भी अच्छा खासा है, लेदर का है और काफ़ी ज़्यादा शानदार ग्रिप रहेगी। सो ग्रिप रहेगा तो मज़ा आएगा। बैक साइड में प्लास्टिक है एंड थोड़ा अच्छा खासा ग्रिप भी दे दिया है। सो ठीक है, इतना भी कुछ ज़्यादा ख़राब नहीं है। टर्बो मोड है, देखो two X and three X and बीच में शिफ्ट करोगे सो ये वन एक्स है, ठीक है, one X two X and three X. इसका भी मैं यूज़ बताऊंगा। ये बटन है ब्लू कलर का, यहाँ पर तीन बटन है जिसमें से एक ट्रिगर है, एक बटन है और एक मोड चेंज करने वाला है, ठीक है। तो जल्दी से इसको सेटअप करते हैं, कैसे करना है सेटअप मैं आपको बताता हूँ। एंड जो थ्री डिफरेंट मोड है ना, उसमें क्लिक करने में, मतलब अलग-अलग डिफरेंट डिफरेंट वाले मोड में क्लिक करने में ये जो लाइट है वो ब्लिंक होती है अलग-अलग प्रकार से। सो चलो देखते हैं कि किस प्रकार से इसको हम यूज़ कर सकते हैं एंड किस प्रकार का इसका वर्क है एंड किस प्रकार के हमको रिजल्ट देखने के लिए मिलते हैं। हम कुछ इसको इस प्रकार से सेटअप करेंगे। देखो मैं लेफ्ट वाले फायर बटन में रख रहा हूँ, जो ट्रिगर है, ठीक है, जहाँ से क्लिक होता है, टच होता है, वहाँ पर अंगूठे के बाजू वाली, मतलब second and third finger, middle finger and उसके बीच वाली है, ठीक है। सो ये दोनों फिंगर से मैं आसानी के साथ इस गेमिंग ट्रिगर का यूज़ कर सकता हूँ। जैसे कि देख सकते हो ये जो फार्मास गन है उसमें आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आएगा। बीच वाली एक बटन को हम क्लिक करते हैं एंड फायर करते हैं सिंगल बार। सो देख सकते हो एक ही बार फायर हो रहा है, और एक और बार मैं क्लिक करूँगा, अब देखना लगातार फायर होगा। मतलब कि जैसे कोई गन है और जिसमें एक बार क्लिक करने में एक ही बार फायर होता है, तो उसी टाइप का ये काम करता है। सो ये जो ट्रिगर है, ये जो कंट्रोलर है, वो क्या करता है, हम इसको सिंगल बार ही प्रेस करके रखेंगे, सो ये ऑटोमेटिक बार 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 क्लिक करेगा, ठीक है। एंड इसमें तीन डिफरेंट मोड और भी हैं, जैसे कि one X, two X and three X. One X में क्या रहेगा, नॉर्मल बार बार क्लिक करेगा, मतलब आराम से करेगा। एंड टू एक्स में क्या होगा कि थोड़ी तेज़ी से क्लिक करेगा। एंड यहाँ पर आप देख सकते हो थ्री एक्स अब मैं करूँगा एंड उसके बाद इस बटन को मैं क्लिक करूँगा, सो देखो एक ही बार क्लिक होगा, लेकिन जो स्पीड है वो तेज़ हो जाएगी। अब देखो, अब फिर से मैं क्लिक करूँगा एंड थ्री एक्स में है एंड डिफरेंट मोड में मैंने चेंज कर दिया हूँ, जिसमें लगातार फायर हो, फार्मास में भी। सो कुछ इस प्रकार के यहाँ पर वर्क रहेगा। सो जो बंदे हैं या पबजी खेलते हो, free fire खेलते हो या कॉल ऑफ ड्यूटी खेलते हो, ऐसी कोई सी भी गन जिसमें सिंगल बार प्रेस करने में सिंगल बार ही फायर होती है, तो उनके लिए बहुत ही अच्छा है। एंड कोई भी गन, एनी गन, यहाँ पर ऐसा नहीं कि हम फायर में ही रख सकते हैं इस गेमिंग कंट्रोलर के यहाँ पर क्लिकर को हम किसी में भी रख सकते हैं, ठीक है। फायर हो गया, जंप हो गया, या स्विच हो गया, किसी में भी रख सकते हैं। लेकिन इसका जो एडवांटेज है ना, वो नेक्स्ट लेवल का है। यहाँ पर देख सकते हो आप खुद ही, जैसे कि मैं अब फार्मास चला रहा हूँ, ठीक है। फार्मास में आपको ऐसा कभी किसी ने भी नहीं दिखाया होगा और ना ऐसा कोई खेलता फार्मास के साथ। लेकिन गाइस इस गेमिंग कंट्रोलर ट्रिगर हम बोल सकते हैं, सो गाइस इसके कारण ये पॉसिबल है, जो कि मुझे काफ़ी ज़्यादा शानदार लगा। एंड जो बंदे इस फास्ट ऑयल चलाते हैं free fire में, वो भी बार बार क्लिक करके फायर करते हैं। लेकिन यहाँ पर देख सकते हो मैं एक ही बार बस क्लिक कर रहा हूँ और लगातार फायर हो रहा है। क्या ही एडवांटेज है यार ऐसी गनों में, भाई मज़े आ जाएंगे। बट ये जो ऊपर वाली बटन है उसमें एक बार क्लिक करोगे तो सिर्फ और सिर्फ एक ही बार बस क्लिक होगा, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, ऊपर वाली बटन एंड बीच वाली बटन को एक साथ क्लिक करता हूँ एंड वाइब्रेशन मोड ऑन करता हूँ। ये मैंने कर लिया एंड यहाँ पर अब हो चुका है वाइब्रेशन मोड, जैसे कि आप देख सकते हो। सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, इसको वन एक्स में करता हूँ एंड वन एक्स में अब देखते हो वाइब्रेशन प्लस क्लिक देखो कितने अच्छे तरीके से होगा। बट जो सबसे टॉप की की है उसमें एक बार क्लिक करने में एक ही बार यहाँ पर फायर होता है। उसके बाद यहाँ पर टू एक्स में देख सकते हो, ओ भाई, एंड जितनी तेज़ी से एंड जितनी बार वाइब्रेट हो रहा है उतनी ही बार फायर होगा या क्लिक होगा। जैसे कि देख सकते हो अब थ्री एक्स में मैंने कर दिया हूँ।
कितनी तेज़ी से लगातार बार बार फायर हो रहा है। एंड उसके बाद ये बीच वाली बटन दबाने के बाद सिंगल सिंगल यहाँ पर फायर होने लगता है। वो मोड शिफ्टर है जो काफ़ी ज़्यादा शानदार मुझे लगा। यहाँ पर इस छोटे से डिवाइस गेमिंग कंट्रोल के फीचर्स बहुत मज़ा आ गया। यदि आपको पसंद आता है तो यार video को लाइक ज़रूर करना एंड चैनल को सब्सक्राइब करके बाजू वाले बेल आइकन पर सेट कर डालना, क्योंकि आपके लिए ऐसे ही अमेजिंग गेमिंग गैजेट्स लेके आते रहता हूँ। तो लाइक से सब्सक्राइब, मिलते हैं नेक्स्ट video में इंटरेस्टिंग video में। Bye bye. और हाँ, इसको चार्ज भी कर सकते हैं कुछ इस प्रकार से, ठीक है। तो लाइक से सब्सक्राइब, मिलते हैं नेक्स्ट video में। Bye bye.